नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। महाराष्ट्र के एमएलसी चुनाव में भी वोट नहीं डाल पाए उद्धव सरकार के मंत्री नवाब मलिक और अनिल देशमुख। दोनों ही विधायक जेल में हैं बंद। विधान परिषद की 10 सीटों के लिए आज हुई थी वोटिंग। किसान नेता राकेश टिकैत ने किया ऐलान, कहा 24 जून को संयुक्त किसान मोर्चा करेगा अग्निपथ योजना के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन। अग्निपथ योजना के विरोध के चलते बिहार में 23 जून को होने वाली सीईटी बीएड एंट्रेंस एग्जाम अगली सूचना तक स्थगित। नोडल विश्वविद्यालय ने अधिसूचना जारी करके दी जानकारी। हफ्ते के पहले दिन शेयर बाजार में रही तेजी। सेंसेक्स 238 अंकों की तेजी के साथ इक्यावन हजार पाँच सौ अट्ठानवे पर हुआ क्लोज, तो निफ्टी सत्तावन अंकों की तेजी के साथ 15,350 पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां। आइए आप बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की। अग्निपथ योजना को लेकर देश में बवाल मचा हुआ है। आज छात्रों सहित 20 संगठनों ने भारत बंद बुलाया। भारत बंद को कांग्रेस सहित कई राजनीतिक दलों का साथ मिला। इस बंद ने देश की रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया, तो दिल्ली से लेकर बिहार तक चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों का पहरा रहा। तो क्या रहा भारत बंद का असर, इस पर करेंगे विस्तार से चर्चा। युवा भले ही सरकार पर दबाव बना रहे हो कि अग्निपथ योजना वापस ली जाए, सेना में भर्ती की पुरानी प्रक्रिया को लागू किया जाए, लेकिन सरकार अपने कदम पीछे खींचती नहीं दिख रही है। आर्मी में भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। इसके साथ ही बात होगी rahul gandhi से ईडी की चौथे दिन हुई पूछताछ की, ईडी और मोदी सरकार के खिलाफ कांग्रेस के सत्याग्रह की। वहीं जानेंगे क्यों विपक्ष को नहीं मिल पा रहा है राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार। Nupur sharma को लेकर पश्चिम बंगाल में पास हुए प्रस्ताव पर बीजेपी ने क्यों किया हंगामा, इस पर भी करेंगे चर्चा। और भी दूसरी खबरों से हम आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन आइए बढ़ते हैं अपनी आज की सबसे बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं भारत बंद की। मोदी सरकार ने अग्निपथ स्कीम को अपनी नाक का सवाल बना लिया है और ऐलान कर दिया है कि ये योजना वापस नहीं होगी। दूसरी ओर सेना में भर्ती की उम्मीद लगाए युवाओं को यह फैसला रास नहीं आ रहा है, वो सड़कों पर उतर आए हैं। आज 20 से ज्यादा संगठनों ने भारत बंद का ऐलान किया था। लगभग सभी विपक्षी दलों का इस बंद को समर्थन मिला था। तो कहां-कहां रहा भारत बंद का असर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। अग्निपथ स्कीम के खिलाफ आज भारत बंद रहा। भारत का पूरे देश में खासा असर देखने को मिला। दिल्ली से लेकर बिहार तक भारत की रफ्तार पर ब्रेक लग गया। अग्निपथ योजना के खिलाफ आज 20 से ज्यादा संगठनों और छात्रों ने भारत बंद का ऐलान किया था। तो वहीं कांग्रेस के साथ साथ आम आदमी पार्टी और दूसरे विपक्षी दलों ने भी भारत बंद का समर्थन किया था। भारत बंद के आह्वान पर दिल्ली और नोएडा में धारा 144 लगा दी गई। इसके साथ ही सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए। दिल्ली बॉर्डर पर पुलिस सख्त चेकिंग करती नजर आई।
दिल्ली से सटी अलग अलग सीमाओं पर कई किलोमीटर लंबा जाम लग गया। नोएडा और गुरुग्राम के दिल्ली से सटे बॉर्डर से ट्रैफिक जाम की तस्वीरें सामने आई, जहां गाड़ियां रेंगती हुई नजर आईं। सबसे बुरा हाल दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेस वे का रहा। दिल्ली नोएडा के साथ ही गुरुग्राम में भी विरोध प्रदर्शन को रोकने के लिए धारा 144 लगा दी गई। सुरक्षा के मद्देनजर कई राज्यों में चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात रहा। बिहार, झारखंड, पंजाब, बंगाल समेत सभी राज्यों में सुरक्षा के पुख्ता बंदोबस्त किए गए। बिहार के 20 जिलों में इंटरनेट बंद कर दिया गया। मुजफ्फरपुर में धारा 144 लगा दी गई और अफवाहों को रोकने के लिए इंटरनेट बंद कर दिया गया। यहां छह कोचिंग सेंटर्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। अब तक पूरे बिहार में 1000 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। अग्निपथ भर्ती योजना के विरोध प्रदर्शन के कारण आज 500 से ज्यादा ट्रेनों को रद्द कर दिया गया। रेलवे ने एक बयान में कहा कि प्रदर्शन की वजह से पाँच सौ उनतालीस ट्रेनें प्रभावित हुई हैं। भारतीय युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने राजधानी दिल्ली के कनॉट प्लेस के पास शिवाजी ब्रिज रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन को रोक दिया। बाद में पुलिस और सुरक्षा कर्मियों ने ट्रैक को खाली करवाया और करीब आधे घंटे के बाद ट्रेन की आवाजाही फिर से शुरू हुई। इस बीच आम लोगों को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। Delhi Noida, Delhi flyover, Meerut expressway, Anand Vihar, Sarai Kale Khan, Pragati Maidan और दिल्ली के दूसरे हिस्सों में सुबह से ही भारी जाम रहा। अग्निपथ स्कीम पर मोदी सरकार फिलहाल बैकफुट पर है। बीजेपी ने कांग्रेस पर राजनीति करने का आरोप लगाया है, तो वहीं कांग्रेस ने कहा है कि सरकार को ये स्कीम वापस लेनी होगी। तो भारत बंद का भी मोदी सरकार पर कोई खास असर देखने को नहीं मिल रहा है। बीजेपी इसे कांग्रेस की राजनीति बता रही है। वहीं देश भर में अग्निपथ पर मचे बवाल के बीच सेना ने भर्ती के लिए आज अग्निपथ स्कीम के तहत नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अग्निवीरों की भर्ती के लिए 1 जुलाई से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे। और क्या कुछ खास है इस नोटिफिकेशन में, देखते हैं ये रिपोर्ट।
अग्निपथ पर देश भर में चल रहे विरोध प्रदर्शन के बीच आज भारतीय सेना ने अग्निपथ योजना के तहत पहली भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन में योग्यता, शर्तें, भर्ती प्रक्रिया, वेतन भत्तों से लेकर सर्विस रूल्स तक की जानकारी दी गई है। अग्निवीर भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एक जुलाई से शुरू होगा। दरअसल अग्निवीरों की पहली भर्ती के लिए जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक तिरासी भर्ती रैलियों के जरिए करीब चालीस हजार भर्तियां की जाएंगी। आपको बता दें कि जुलाई से सेना की अलग अलग भर्ती इकाइयां अपने हिसाब से अधिसूचनाएं जारी करेंगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक थल सेना में भी अग्निवीरों को साल में तीस छुट्टियां मिलेंगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक सर्विस के पहले साल तीस हजार वेतन और भत्ते, दूसरे साल तैंतीस हजार वेतन और भत्ते, तीसरे साल छत्तीस हजार पाँच सौ रुपए वेतन और भत्ते तथा आखिरी साल चालीस हजार वेतन और भत्ते दिए जाएंगे। वहीं चार साल की सर्विस पूरी होने के बाद अग्निवीरों को सेवानिधि पैकेज, अग्निवीर स्किल सर्टिफिकेट और कक्षा बारहवीं के समकक्ष योग्यता प्रमाण पत्र भी मिलेगा। जो उम्मीदवार दसवीं पास हैं उन्हें चार साल के बाद बारहवीं पास सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। भारतीय सेना के नोटिफिकेशन के मुताबिक आठवीं और दसवीं पास युवा भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इनको किसी तरह की पेंशन या ग्रेजुएटी नहीं मिलेगी।
इसके अलावा सैनिकों को मिलने वाली कैंटीन की सुविधा भी अग्निवीरों को नहीं दी जाएगी। साथ ही अग्निवीरों को कोई महँगाई भत्ता या मिलिट्री सर्विस पे नहीं मिलेगी। नोटिफिकेशन के आधार पर रक्षा विशेषज्ञों का मानना है कि अग्निपथ योजना के तहत भर्ती रैलियाँ अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में होंगी। करीब पच्चीस हजार रंगरूटों की ट्रेनिंग दिसंबर के पहले और दूसरे हफ्ते में शुरू हो जाएगी। ट्रेनी अग्निवीरों का दूसरा बैच तेईस फरवरी 2023 के आसपास ट्रेनिंग शुरू करेगा। करीब चालीस हजार कर्मियों के सिलेक्शन के लिए देश भर में कुल तिरासी भर्ती रैलियां की जाएंगी। अग्निपथ स्कीम के खिलाफ युवाओं के गुस्से को कम करने के लिए गृह और रक्षा मंत्रालय ने आरक्षण देने का ऐलान किया है। शनिवार को गृह मंत्रालय ने अग्निवीरों के लिए सीएपीएफएस और असम राइफल्स में भर्ती के लिए दस प्रतिशत आरक्षण देने का ऐलान किया था। इन्हें आयु सीमा में भी तीन से पाँच साल की राहत देने का ऐलान किया। इसके अलावा रक्षा मंत्रालय ने अग्निवीरों को अपने मंत्रालय में होने वाली भर्तियों में दस फीसदी आरक्षण देने का ऐलान किया है, लेकिन इसके बावजूद देश भर में इसको लेकर विरोध जारी है।
नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ये तो पक्का है कि सरकार अपने इस फैसले पर अडिग है, चाहे देश को इसका कितना ही नुकसान क्यों ना उठाना पड़े। इधर नेशनल हेराल्ड से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आज ईडी ने राहुल गांधी से चौथे दौर की पूछताछ की। आज भी राहुल से लंबी पूछताछ चली तो साथ साथ कांग्रेस का प्रदर्शन भी चलता रहा। ईडी की पूछताछ के खिलाफ कांग्रेस ने पूरे देश में हल्ला बोल दिया। मोदी सरकार के खिलाफ आज भी कांग्रेस कार्यकर्ता और नेता सड़कों पर उतरे। इस बीच कांग्रेस नेता सुबोध कांत सहाय के एक बयान को लेकर भी घमासान मच गया। नेशनल हेराल्ड केस में कांग्रेस नेता राहुल गांधी एक बार फिर ईडी के सामने पेश हुए। करीब 11 बजे से राहुल से ईडी ने आज पूछताछ शुरू की थी। इससे पहले राहुल गांधी को तीन बार ईडी पूछताछ के लिए बुला चुकी है। ईडी की इस कार्रवाई के विरोध में कांग्रेस ने जंतर मंतर पर सत्याग्रह किया। इस दौरान राहुल गांधी के समर्थन में ईडी कार्यालय पहुँचे एक कांग्रेस कार्यकर्ता को पुलिस ने पकड़ लिया। इसके बाद priyanka gandhi ने उसे पुलिस से बचाकर अपनी गाड़ी में बिठा लिया। इस घटना का वीडियो भी तेजी से वायरल हुआ। ईडी की पूछताछ के खिलाफ आज जंतर मंतर पर कांग्रेस नेताओं ने डेरा डाला। कांग्रेस के इस सत्याग्रह में मल्लिकार्जुन खड़गे, सलमान खुर्शीद, के सुरेश, वी नारायण स्वामी और priyanka gandhi ने हिस्सा लिया। कांग्रेस सांसदों ने विजय चौक से राष्ट्रपति आवास तक मार्च निकालकर विरोध किया और एक ज्ञापन सौंपकर अपना विरोध जताया। आज दिन भर सड़कों पर भी कांग्रेस कार्यकर्ता प्रदर्शन करते रहे। इस दौरान राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिल्ली पुलिस पर बड़े आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस कार्यकर्ता शांतिपूर्वक धरना दे रहे हैं, इसके बावजूद पुलिस उन पर सख्ती दिखा रही है। राहुल गांधी से ईडी की पूछताछ का विरोध कर रही कांग्रेस पर बीजेपी नेता संबित पात्रा ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि देश में कोई महारानी विक्टोरिया या राजकुमार नहीं है कि उनकी जांच नहीं होगी। कानून सभी के लिए समान है, भ्रष्टाचार के लिए सभी की जांच की जा रही है। इस बीच कांग्रेस नेता सुबोध कांत सहाय का एक बयान कांग्रेस की मुश्किल बढ़ाता दिख रहा है। मोदी सरकार के खिलाफ दिल्ली में चल रहे कांग्रेस के प्रदर्शन में बोलते हुए सहाय ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए हिटलर से तुलना कर दी। सहाय के बयान पर बीजेपी भड़क उठी। जब विवाद बढ़ा तो सुबोध कांत सहाय ने अपने बयान पर सफाई देते हुए कहा कि जो मैंने कहा है वो स्लोगन है, ये नारा है, खुद नरेंद्र मोदी से पूछिएगा।
उन्होंने भी ये नारा लगाया होगा। तो क्या सरकार राहुल गांधी की आवाज को दबाने के लिए ईडी का सहारा ले रही है? लेकिन इस पूरे मामले ने कांग्रेस में नई जान फूंक दी है। कांग्रेस सांसदों ने राष्ट्रपति भवन तक आज मार्च निकाला। राष्ट्रपति भवन पर सभी की नजरें हैं, क्योंकि एक महीने बाद देश को नया राष्ट्रपति मिलना है। लेकिन राष्ट्रपति चुनाव को लेकर विपक्ष मुश्किल में दिख रहा है। विपक्ष अभी तक दमदार उम्मीदवार नहीं खोज पाया है।
राष्ट्रपति चुनावों के नामांकन की प्रक्रिया शुरू हुए छह दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक ना तो सत्ता पक्ष ने अपने पत्ते खोले हैं और ना ही विपक्षी दलों की उम्मीदवार खोजने की कोशिश सफल होती दिख रही है। पंद्रह जून को mamata banerjee ने विपक्षी दलों की बैठक बुलाई थी। बैठक में तीन नामों पर सहमति बनती दिखी। शरद पवार, फारूक अब्दुल्ला और गोपाल कृष्ण गांधी में से किसी एक के नाम को फाइनल करने की तैयारी हो रही थी, लेकिन बैठक में ही शरद पवार ने साफ कर दिया कि वो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार नहीं बनेंगे। उन्होंने इस दौर से खुद को तुरंत ही अलग कर लिया। फारूक अब्दुल्ला और गोपाल कृष्ण गांधी ने विपक्षी दलों के प्रस्ताव पर विचार के लिए कुछ समय मांग लिया और विचार करने के बाद सबसे पहले फारूक अब्दुल्ला का जवाब आया कि उनकी जरूरत कश्मीर को ज्यादा है। राज्य का विभाजन होने के बाद पहली बार चुनाव होना है, इसलिए उन्हें कश्मीर में अभी काम करना है। वो राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनने को तैयार नहीं है। इसके बाद गोपाल कृष्ण गांधी का अकेला नाम मैदान में रह गया था। पंद्रह जून को हुई बैठक में गोपाल कृष्ण गांधी के नाम का प्रस्ताव पश्चिम बंगाल की सीएम mamata banerjee ने रखा था। सभी ने उनके नाम का समर्थन किया था। बैठक के बीच में ही उन्हें फोन कर सूचित भी कर दिया गया था। दावा किया जा रहा था कि इक्कीस जून को पवार ने जो बैठक बुलाई है उसमें गोपाल कृष्ण गांधी के नाम पर मोहर लग जाएगी, लेकिन बैठक से पहले ही गोपाल कृष्ण गांधी ने भी चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। गांधी ने कहा, मैं विपक्ष से उम्मीद करूंगा कि वो किसी और नाम पर विचार करें जो मुझसे कहीं बेहतर राष्ट्रपति साबित हो सकता हो। गोपाल कृष्ण गांधी के इनकार के बाद अब ये साफ हो गया है कि इक्कीस जून को विपक्षी दलों की बैठक में नए सिरे से उम्मीदवारों के नाम पर मंथन करना पड़ेगा।
विपक्ष फिलहाल राष्ट्रपति उम्मीदवार को लेकर मुश्किल में दिख रहा है। ऐसे में कल होने वाली विपक्षी दलों की बैठक काफी महत्वपूर्ण है। तो वहीं आज पश्चिम बंगाल की विधानसभा में nupur sharma के खिलाफ एक प्रस्ताव पास किया गया, जिस पर बीजेपी ने सदन में जमकर हंगामा किया। तो बीजेपी को क्यों लगी मिर्ची, देखते हैं ये रिपोर्ट। बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता nupur sharma अपने विवादित बयान के चलते मुश्किल में फंस गई हैं और अब बसती हुई घूम रही हैं। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि बीजेपी खुद नुपुर को बचा रही है और उसने ही नुपुर को छिपाने में मदद की है। जहां मुंबई में दर्ज हुई एफआईआर के चलते मुंबई पुलिस नुपुर को लेने पहुंची थी और वो अपने घर पर नहीं मिली थी। वैसे ही आज बंगाल में भी नुपुर की पेशी होनी थी, लेकिन वो वहां पर भी नहीं पहुंची। ऐसे में उनके लिए मुश्किल बढ़ना तो लाजमी है। और अब nupur sharma के पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ दिए गए बयान पर पश्चिम बंगाल विधानसभा में ममता सरकार ने निंदा प्रस्ताव पास कर दिया है। इतना ही नहीं, इस प्रस्ताव में ममता सरकार ने आरोप लगाया है कि भाजपा नफरत की राजनीति करती रही है।
वहीं टीएमसी की तरफ से लाए गए इस प्रस्ताव पर बीजेपी ने हंगामा मचा दिया और सदन से वॉकआउट कर दिया। बीजेपी की तरफ से ये विरोध दर्शाता है कि बीजेपी Nupur sharma का समर्थन कर रही है और उन्हें निष्कासित करना महज एक दिखावा है। विपक्ष लगातार ये आरोप लगा रहा है, लेकिन बीजेपी इन आरोपों को खारिज कर रही है। ऐसे में अब बीजेपी की तरफ से विधानसभा में किया गया हंगामा ये दर्शाता है कि उसे नुपुर के बयान से कोई आपत्ति नहीं है। अब बीजेपी का ये एक्शन उसके लिए मुसीबत बन सकता है। वहीं नुपुर के आज पेश न होने से उनकी मुश्किलें और बढ़ गई हैं। बंगाल पुलिस का नुपुर के खिलाफ अगला कदम क्या होता है, ये देखने वाली बात होगी। बीजेपी के हंगामे ने विपक्ष की बात को सही साबित कर दिया है, क्योंकि विपक्ष लगातार ये कहता रहा है कि बीजेपी नुपुर की रक्षा कर रही है। इधर आज पीएम मोदी कर्नाटक पहुंच गए। पीएम मोदी ने कर्नाटक में क्या कहा, देखते हैं इस रिपोर्ट में। देश में इन दिनों आर्मी में भर्ती को लेकर लाई गई अग्निपथ योजना का जबरदस्त विरोध हो रहा है। कई राज्यों में प्रदर्शन चल रहे हैं, लेकिन अब तक पीएम मोदी ने आंदोलनकारियों को लेकर एक शब्द नहीं बोला है। आज पीएम मोदी कर्नाटक के दौरे पर पहुंचे, जहां बेंगलुरु में उन्होंने कई योजनाओं का शिलान्यास किया है, जिसके बाद कर्नाटक की जनता को संबोधित करते हुए कहा कि कुछ फैसले और सुधार भले ही शुरुआत में खराब लगते हैं, लेकिन लंबे वक्त में उनसे देश को फायदा होता है। पीएम ने अग्निपथ योजना का नाम तो नहीं लिया, लेकिन उनका संकेत साफ था कि इस योजना से भविष्य में देश को लाभ होगा, इसलिए इसे वापस नहीं लिया जाएगा। दरअसल देश में इन दिनों अग्निपथ योजना को लेकर बवाल मचा हुआ है। देश का युवा सरकार से नाराज है, तो वहीं अब विपक्ष का साथ भी युवाओं को मिलने लगा है। इसलिए पीएम मोदी ने कर्नाटक में अपना बचाव करते हुए बिना अग्निपथ स्कीम का नाम लिए युवाओं को संदेश देने की कोशिश की। आपको बता दें, कर्नाटक दौरे पर पीएम मोदी ने सत्ताईस हजार करोड़ रुपए की नई परियोजनाओं को हरी झंडी दिखाई है। उन्होंने बेंगलुरु उपनगरीय रेलवे परियोजना की नींव रखी है, तो वहीं दूसरी तरफ B R Ambedkar school of economics का उद्घाटन किया है। और बुलेटिन के आखिर में बात इतिहास में हो रहे बदलावों की। बीजेपी नेता आरोप लगाते रहे हैं कि देश का इतिहास वामपंथी विचारधारा से जुड़े लोगों ने लिखा है, जिसमें हिंदू राजाओं पर विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है, जबकि विदेशी आक्रमणकारियों को लेकर काफी कुछ लिखा गया है। इसलिए इतिहास की किताबों को बदलने की जरूरत है। अब केंद्र में सरकार बीजेपी की है तो इतिहास बदलने की कोशिश शुरू हो गई है। इतिहास की किताबों से मुस्लिम शासकों से जुड़े अध्याय हटाए जा रहे हैं, जबकि हिंदू राजाओं से जुड़ी घटनाओं को छेड़ा नहीं जा रहा है। एनसीईआरटी की किताबों में ना तो अब मुगल साम्राज्य का जिक्र मिलेगा और ना ही किसी सुल्तान का। सुल्तान नाम भी आपको ढूंढने में परेशानी हो सकती है। मुस्लिम शासकों से जुड़े कई अध्याय छठवीं से लेकर बारहवीं कक्षा की किताबों से हटाए जा रहे हैं।
दावा किया जा रहा है कि कोरोना के चलते सिलेबस को छोटा किया जा रहा है, लेकिन ये काट छांट सिर्फ मुस्लिम शासकों से जुड़े अध्यायों में ही हो रही है। हिंदू शासकों से जुड़े इतिहास में कोई काट छांट नहीं हो रही है। सोमनाथ मंदिर को निशाना बनाने वाले सुल्तान महमूद गजनी के नाम के आगे से सुल्तान शब्द को हटा दिया गया है। दिल्ली सुल्तान नाम से पढ़ाए जाने वाले अध्याय का नाम अब दिल्ली 12 से 15 सदी कर दिया गया है। मुगल साम्राज्य नाम के चैप्टर से साम्राज्य शब्द हटा दिया गया है और इसे मुगल नाम से पढ़ाया जाएगा। अकबर के शासनकाल को संक्षिप्त कर दिया गया है। मुगल साम्राज्य के समय के बड़े सूबे अवध, बंगाल और हैदराबाद के नाम किताब से हटा दिए गए हैं। मामलुक, तुगलक, खिलजी, लोधी और मुगल शासकों से जुड़े अध्याय या तो पूरी तरह से हटा लिए गए हैं या उनमें काट छांट कर काफी छोटा कर दिया गया है। दूसरी ओर राजपूत, मराठा, सिख और जाट राजाओं और उनके शासनकाल से जुड़े अध्याय को छेड़ा नहीं गया है, उन्हें जस का तस बने रहने दिया गया है। इसी तरह से मिस्र से लेकर अफगानिस्तान तक इस्लाम के विस्तार को लेकर 11वीं कक्षा में पढ़ाए जाने वाले द सेंट्रल इस्लामिक लैंड्स को अब किताब से हटा लिया गया है। दरअसल इतिहास की किताबों से इस्लामिक शासकों से जुड़े चैप्टर हटाने का संकेत गृह मंत्री अमित शाह कुछ दिनों पहले ही दे चुके थे। एक कार्यक्रम में गृह मंत्री ने कहा था कि देश के इतिहास में पांड्या, चोल, मौर्य, गुप्त और अहोम जैसे साम्राज्यों की कीमत पर मुगलों को प्रमुखता के साथ प्रस्तुत किया गया है। इसे सही किए जाने की जरूरत है। इतिहास को फिर से लिखना होगा, हम इसे लिखेंगे, हमें इसे फिर से लिखने से कोई नहीं रोक सकता। और अब इतिहास को नए सिरे से लिखने की तैयारी शुरू हो गई है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।